जय हिंद। आज हम Parliament के बारे में जानेंगे। आप लोग अभी पता होगा कि Parliament का सेशन अभी रनिंग है और ये भी पता होगा कि Parliament के दो सेशन के बीच में मैक्सिमम गैप सिक्स मंथ से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। ठीक है, तो हम आज जानेंगे एक question hour होता क्या है, Parliament कैसे फंक्शन करता है, question hour, zero hour, ये सारा कुछ क्या होता है, प्राइवेट मेंबर क्या कौन होते हैं, किसे कहा जाता है प्राइवेट मेंबर। तो ये कुछ न्यूज़ क्लिपिंग है। गवर्नमेंट स्क्रैप question hour और प्राइवेट मेंबर बिजनेस को स्क्रैप किए थे, तो Opposition बोल रही थी ये मर्डर ऑफ डेमोक्रेसी है और इस तरह का पास्ट में हमने न्यूज़ देखा था। तो देखते हैं कि एक डे Parliament का कैसा गुजरता है, कैसा प्रोसीडिंग होता है। तो a day in a parliament तो कैसा होता है, सबसे पहला इलेवन टू ट्वेल्व सबसे पहला आवर जो होता है वो question hour होता है। ठीक है, उसके बाद पेपर टेबल किया जाता है, बिल इंट्रोड्यूस किया जाता है। तो बारह से एक जो होता है वो zero hour होता है। रूल थ्री थ्री सेवन के अंदर बारह से एक zero hour, बारह बजे से स्टार्ट है ना, बारह से एक तरह से ज़ीरो का भी स्टार्ट हो जाता है रात में, तो इसलिए उसी कॉन्सेप्ट पे zero hour इसको बोला जाता है। याद रखिएगा, बारह से एक zero hour, फिर लंच हो जाता है, फिर इनका एजेंडा ऑफ हाउस स्टार्ट हो जाता है। नॉर्मली दो बजे से एजेंडा ऑफ हाउस स्टार्ट हो जाता है। ठीक है, एजेंडा में हम जो भी लेजिस्लेटिव बिजनेस है, बिल पास करना है, ये वो सारा कुछ उसमें चल जाएगा। शॉर्ट ड्यूरेशन डिस्कशन होते हैं फ्राइडेज को, और last two and half hour reserve होते हैं प्राइवेट मेंबर बिजनेस के लिए। प्राइवेट मेंबर बिजनेस के लिए प्राइवेट मेंबर वो लोग होते हैं जो कि एमपीज नहीं, मतलब सरकार में मिनिस्टर नहीं होते हैं, तो वो प्राइवेट मेंबर कहला जाते हैं। ठीक है, MP who are not minister are known as private member. अब हम देखते हैं question hour जो सस्पेंड हुआ था, तो ये क्या फर्स्ट टाइम था? नहीं, फर्स्ट टाइम नहीं था। nineteen sixty two, seventy five, seventy six, ninety one, two thousand four, two thousand nine, ये ये इंस्टेंसेस पे हुए हैं। पहला बार जो हुआ था इंडो चाइना वॉर नाइनटीन सिक्सटी टू उस समय, फिर उसके बाद नाइनटीन सेवेंटी वन का विंटर सेशन पाकिस्तान के साथ लड़ाई हुआ था, और फिर सेवेंटी फाइव, सेवेंटी सिक्स आप लोग को पता है सेवेंटी फाइव, सेवेंटी सिक्स में क्या हुआ था, इमरजेंसी लगाया गया था इंदिरा गांधी के टाइम, तो वो भी हो गया था। ठीक है, तो ये सब कुछ कुछ न्यूज़ हमें दिमाग में थोड़ा सा रखना है कि हाँ ऐसा पहले भी हो चुका है, ये फर्स्ट टाइम नहीं है। ठीक है, अब जो जनरली हम देखते हैं कि ये question hour जो है ये होता क्या है, question hour होता क्या है, तो simply first hour of every parliamentary sitting, first hour पहला घंटा जो होता है पार्लियामेंट्री सिटिंग का वो question hour कहलाता है। ठीक, एमपी इसमें क्वेश्चन पूछते हैं मिनिस्टर से, मिनिस्टर से क्वेश्चन पूछा जाता है और उनको अकाउंटेबल ठहराया जाता है उनके मिनिस्ट्रीज के प्रति। तो इसको रेगुलेशन कौन करता है, रेगुलेट कौन करता है, according to parliamentary rules, parliament का रूल बुक के हिसाब से चलता है। प्रेसाइडिंग ऑफिसर जो दोनों हाउसेस के होते हैं, लोकसभा राज्यसभा के, वो फाइनल अथॉरिटी होते हैं इसके रिस्पेक्ट में कि question hour कैसे कंडक्ट किया जाएगा, नहीं किया जाएगा, इस बेसिस पे। तो प्रेसाइडिंग ऑफिसर राज्यसभा के कौन हो जाएंगे, आपके वेंकैया नायडू जी, जो कि चेयरमैन कहलाते हैं लोकसभा के, वो होते हैं जो स्पीकर कहलाते हैं। अभी कर, अभी करंटली में ओम बिरला स्पीकर हैं। ठीक है, अब question hour in both the houses is held on all days of the session, but there are two days when the exception is made. हमेशा तो question hour होता है, लेकिन दो दिवस पे ये एक्सेप्शन है कि नहीं होता है। कब? जब प्रेसिडेंट एड्रेस करते हैं एमपीज को बोथ हाउसेस का, मतलब president speech take place at the beginning of the new Lok Sabha and on the first day of a new parliamentary year. ये दो तो इस काम पे तो होगा नहीं। और एक जब फाइनेंस मिनिस्टर बजट पेश करते हैं, जब बजट पेश करते हैं तो भी Zero Hour कैसे होगा, उस दिन तो बजट का कार्रवाई चलता है। और एक दिन जब प्रेसिडेंट एड्रेस करते हैं तो प्रेसिडेंट तो स्टार्टिंग में ही एड्रेस करते हैं, तो वो घंटा तो चला जाएगा और फर्स्ट आवर हमें पता है वो होता है। अब आ जाते हैं Zero Hour. Zero Hour क्या होता है? ये जो है ना इंडियन इनोवेशन है, विदेश वगैरह से नहीं उठाए हैं, ये हमारा खुद का पार्लियामेंट्री इनोवेशन है, ठीक है। It is not mentioned in parliamentary rule book, उसमें भी नहीं मेंशन्ड है। एमपी इसमें जो है क्वेश्चन रेज करते हैं विदाउट प्रायर नोटिस, पहले से नोटिस देने का भी कोई ज़रूरत नहीं है, ऐसे भी हो जाता है। और टाइम गैप जो होता है question hour और एजेंडा के बीच में, उसको बोलते हैं Zero Hour. Question Hour और हमने अभी देखा ना एजेंडा पीछे कि एजेंडा होता है, तो एजेंडा और question hour के बीच में Zero Hour आ जाता है, ठीक है। तो ये हमने कुछ Zero Hour question hour के बारे में जाना और यहाँ पर आपको सारे इसके बारे में तथ्य लिखे हुए हैं कि zero hour has been existence since 1962 से चला आ रहा। It is mandatory, it is not mandatory to have a zero hour every day during the session, मतलब ये कोई ज़रूरी नहीं है Zero Hour रोज का रोज हो, ठीक है। और 12 बजे से स्टार्ट होता है, इसलिए इसका नाम है Zero Hour. ये हमने कुछ तथ्य देख लिया Zero Hour और question hour के बारे में, और ये कहीं भी मेंशन नहीं है। कभी-कभी एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन पूछता है कि इनमें से कौन है जो कि इंडियन इनोवेशन है, भारत का खुद का बनाया हुआ चीज़ है। तो Zero Hour हमारा खुद का इनोवेशन है, पार्लियामेंट्री इनोवेशन इसे कहा जाता है कि इंडिया पार्लियामेंट का इनोवेशन है। अब हम देखते हैं किस किस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। देखिए क्वेश्चन जो होते हैं, कुछ क्वेश्चन होते हैं STARRED क्वेश्चन। तो STARRED का मतलब ही होता है एक तरह से स्टार समझ लीजिए। स्टार मतलब क्या, हमें बचपन में कॉपीज़ वगैरह में स्टार मिलता था टीचर से, मतलब बहुत अच्छा। तो स्टार मतलब बहुत इंपॉर्टेंस का चीज़ है। तो इसको कैसे क्वेश्चन पूछेंगे, क्वेश्चन जो पूछेंगे एमपी, इसका ओरल आंसर मांगेंगे, मतलब मौखिक जवाब दो, ताकि सरकार को कटघरे में खड़ा किया जा सके, क्योंकि पूरा पूरा भारत देखता है ना वो जो लाइव टेलीकास्ट आता है राज्यसभा लोकसभा, तो इसलिए STARRED क्वेश्चन आपका ओरल आंसर माँगता है, UNSTARRED जैसे उसका उल्टा रिटन आंसर, ठीक। ये Short Notice Questions मतलब शॉर्ट नोटिस होगा, asked orally after question hour, question hour के बाद मौखिक होगा इसका भी। First item of agenda in case no question are planned, question hour अगर प्लान नहीं है तो ये हो जाएगा। क्वेश्चन टू प्राइवेट मेंबर्स ये भी पूछा जाता है। Matters connected to the member to whom question is asked, जिससे क्वेश्चन आस्क्ड है उससे पूछा जाएगा। हाफ एन आवर डिस्कशन Held with speaker permission, speaker का परमिशन से किया जाएगा। In case member not satisfy with answer to starred unstarred question, मतलब अगर STARRED आंसर UNSTARRED का आंसर दिया गया मिनिस्टर के द्वारा, उससे सेटिस्फाई नहीं है तो हाफ एन आवर डिस्कशन भी किया जाएगा। नॉर्मल कंडीशन में पंद्रह दिन का प्रायर नोटिस दिया जाता है स्पीकर या चेयरमैन को, जो भी कंसर्न है, टू आस्क क्वेश्चन, क्वेश्चन पूछने के लिए। Only five question per day in Lok Sabha and seven question per day in Rajya Sabha ये पूछा जाता है। ये हमने कुछ तथ्य देखे। तो UNSTARRED क्वेश्चन क्या है, रिटर्न आंसर होगा तो उसमें सप्लीमेंट्री क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा। रिटर्न है ना भाई, तो फिर से कहाँ से पूछेंगे। लेकिन STARRED में क्या होता है, ओरल आंसर दिया जाता है तो उसमें आप फिर से पूछ सकते हैं। जैसे कोई कुछ बोलता है तो आप उससे पूछ सकते हैं, भाई ये चीज़ ऐसे हुआ, तो आप पूछ सकते हैं ऐसे ही क्यों हुआ, ठीक है। तो इसलिए STARRED में हम सप्लीमेंट्री क्वेश्चन पूछ सकते हैं। Short Notice Questions में शॉर्ट नोटिस दिया दिया जाता है, less than ten days answered orally. तो ये हमने कुछ देखा। अब इम्पैक्ट क्या हो सकता है इसका, अगर इसको सस्पेंड करते हैं इम्पैक्ट क्या होता है। देखिए इससे क्या होता है ना, एमपीज और जो अपोजिशन का पार्टी होता है सरकार पे, सरकार को कटघरे में खड़ा कर सकते हैं कि हाँ आप देखिए, आप यहाँ पे ख़राब कर रहे हैं, यहाँ पर ख़राब कर रहे हैं, आपको इसमें सुधार करना चाहिए। और पब्लिक इसको देखती है तो पब्लिक का प्रेशर बनता है। लेकिन अगर ये क्वेश्चन ही ना पूछा जाए तो सरकार तो मज़े में रहेगी और ऑपोजिशन वो दबाव बना नहीं पाएगा। ऑपोजिशन जो है लूज़ कर देगा अपना right to question government in power. ठीक, ये सब चीज़ें हैं। तो इसके साथ ही अंत करते हैं। Thank you for the discussion.